U K में वीज़ा सक्सेस कैसी चल रही है और स्टूडेंट्स को किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, कैसे आप अपनी हाई वीज़ा सक्सेस ले सकते हैं, फाइनेंशियल्स में इस टाइम किन चीज़ों का ध्यान रखने की ज़रूरत है, जो कि स्पेशली आपको मैं पॉइंट आउट कर रहा हूँ, जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है इस वीडियो में, वो ध्यान से सुनिएगा।
Bells Overseas, the sound of your future.
Hello everyone, मैं kapilbhatia bells overseas से। bells overseas से आप अपना study visa process assessment या process six two nine two zero six two nine two zero पे कॉल करके स्टार्ट कर सकते हैं। यूके में जो वीज़ा सक्सेस है तो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट ही चल रही है इस टाइम भी। मतलब कह लो कि जो भी स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं सभी का वीज़ा आता है, क्योंकि स्टूडेंट्स का आपको पता कि स्पाउस के केसेस में थोड़ा सा डिले ज़रूर है, लेकिन स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम नहीं। जो सिंगल स्टूडेंट अप्लाई कर रहे हैं उनका वीज़ा सक्सेस बहुत अच्छा चला है, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट है। अगर हम, हम अपनी भी बात करें या जो बाकी भी कंसल्टेंट है सबका वीज़ा आ रहा है। कुछ एक स्टूडेंट्स की इंटरव्यू आती है एम्बेसी में, अगर आप इंटरव्यू अच्छे से दे रहे हैं तो उनका भी बाद में वीज़ा क्लियर हो रहा है। तो यूके में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी अगर वीज़ा सक्सेस को लेके हम बात करें तो। हाँ, अब गलतियाँ कहाँ होती, कहाँ स्टूडेंट्स का वीज़ा रिफ्यूज़ होता है, जब आप अपनी मिस्टेक खुद ही करते हो, जब आपके फाइनेंशियल्स में मिस्टेक है। फाइनेंशियल्स कैसे कि आपके अगर मान लो अट्ठाईस डेज़ ओल्ड फंड नहीं हुए तो भी आपने फाइल लॉन्च करवा दी, या आपकी आपने अपॉइंटमेंट ही पहले उठा ली। जिस डेट को आप अपॉइंटमेंट उठाते हैं उस दिन तक आपके अट्ठाईस डेज़ ओल्ड फंड होने चाहिए। दूसरा, एम्बेसी अब थोड़ा फाइनेंशियल्स को लेकर स्ट्रिक्ट हुई है, कई बार वो आपसे सोर्स ऑफ फंड्स मांग लेती है, तो उसका पहले से ही आपको अरेंज करके रखना चाहिए। जो स्टूडेंट्स हमारे से अप्लाई करते हैं तो हम उसकी पहले से ही रेमेडी करके बताते हैं कि आपको ये चीज़ पहले ही करके रखनी चाहिए, ताकि आपको अगर एम्बेसी सोर्स ऑफ फंड मांगती भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। वो हम अपने स्टूडेंट्स का तो पहले से ही करवा के रखते हैं, वो कोई दिक्कत हम स्टूडेंट्स को नहीं आने देते। तीसरा है, स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि जैसे उनकी क्रेडिबिलिटी इंटरव्यू यूनिवर्सिटी की अगर क्लियर होगी तो वो अपना मस्त हो जाते हैं, ठीक है, उसके बाद कोई तैयारी नहीं करते। नो, रॉन्ग है। आपको जब तक आप एयरपोर्ट से क्लियर नहीं होके बाहर नहीं चले जाते तब तक आपको इंटरव्यू की प्रिपरेशन करते रहना चाहिए। आपको अगर आप इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर, अगर आपकी एम्बेसी की इंटरव्यू आती है तो भी आप क्लियर कर सकते हो। प्लस कई बार ऐसा भी है कि कुछ स्टूडेंट्स को एयरपोर्ट पे भी जो उनके वीज़ा ऑफिसर्स होते हैं वो भी आपको क्वेश्चंस करते हैं, वो भी आपके इंटरव्यू ले सकते हैं अगर उनको किसी को डाउट होता तो। इसलिए अपने ये चीज़ों का अगर आप ध्यान रखोगे तो आपकी हाई वीज़ा सक्सेस रहेगी, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है, तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं या हमारे हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। Thanks for watching.
Bells Overseas, the sound of your future.